Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम करें हैं class 12th में Biology का चैप्टर नंबर थर्ड है Human reproduction, और इसमें हम केवल वही टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जहां से लास्ट 15 इयर्स के अंदर NEET में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और ये जो टॉपिक्स होंगे जहां से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वो आपको रेड के अंदर हाईलाइटेड मिल जाएंगे, और ये जो नोट्स है वो कंप्लीटली ncert बेस्ड नोट्स है। इससे पहले इसी सेम फॉर्मेट के अंदर जो है class 11th और class 12th के बाकी चैप्टर हम कंप्लीट करवा चुके हैं। वो सभी चैप्टर आपको आई बटन में प्लेलिस्ट के अंदर link मिल जाएगा जहां पर आप चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको ncert वन शॉट करनी है, यानी ncert का लाइन बाय लाइन डिस्कस करनी है, तो वो भी हम करवा चुके हैं। आपको जो है वो चैनल पर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर लीजिए जहां पे हमने ncert को वन शॉट के अंदर कंप्लीट करवाया है क्विक रिवीजन करवा के। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर इस चैप्टर को। यहाँ पर जैसे ये चैप्टर स्टार्ट होता है तो यहाँ पर आपको पता है कि जहाँ पर ह्यूमंस होते हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग होते हैं और वीवीपेरस होते हैं। यहाँ पर कुछ एक जो है वो टर्म्स आपको याद रखनी होगी। क्या याद रखनी होगी कि यहाँ पर जो हमारे गेमीट फॉर्मेशन होता है उसको बोला जाता है गेमीटोजेनेसिस। जैसे स्पर्म हो गए मेल्स के अंदर और फीमेल्स के अंदर हो गए हमारे ओवम। यहाँ पे जो स्पर्म है वो फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट के अंदर ट्रांसफर करने को प्रोसेस को बोलते हैं इंसेमिनेशन। और fusion of male and female gamete को क्या बोला जाता है? फर्टिलाइजेशन, जिसके बाद बनता है जाइगोट। अब यहाँ पर ये जो जाइगोट है वो जाइगोट से बनता है ब्लास्टोसिस्ट, उसका फॉर्मेशन होता है, डेवलपमेंट होता है, और फिर ये अटैच हो जाता है यूटेराइन वॉल के साथ में। तो ये जो ब्लास्टोसिस्ट है उसका यूटेराइन को वॉल के साथ में जो अटैचमेंट होता है उसको बोला जाता है इंप्लांटेशन। फिर उसके बाद में जो पूरी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चलती है उस प्रोसेस, वो जो पूरा टाइम पीरियड होता है उसको बोलते हैं गेस्टेशन। और फिर उसके बाद में लास्ट में डिलीवरी ऑफ द बेबी हो जाती है जिसको बोला जाता है पार्चुरेशन। तो ये जो टर्मिनोलॉजी लिखी हुई है ये भी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। और आपको पता है कि जो फर्स्ट पैराग्राफ होता है उससे रेयरली कभी क्वेश्चन आता है। अब हम बात करते हैं किसके बारे में, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। अब मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हमारा पेल्विस रीजन के अंदर होता है जहां पर पेयर ऑफ टेस्टिस होते हैं। इसके अलावा एसेसरी डक्ट्स होते हैं, ग्लैंड्स होते हैं और एक्सटर्नल जेनाइटेलिया होते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं टेस्टिस के बारे में। अब देखिए यहाँ से 2011 में क्वेश्चन आ चुका है AIPMT 2011 के अंदर। क्या क्वेश्चन पूछा गया? The testis are situated outside the abdominal cavity within a pouch called scrotum. यानी जो टेस्टिस होती है वो एब्डोमिनल कैविटी से बाहर जो है वो प्रेजेंट होती है। जैसे इस डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा होगा, ये होगा स्क्रोटम, और स्क्रोटम के अंदर यहाँ पे आपको टेस्टिस दिखाई दे रही होगी इस पाउच के अंदर। अब देखिए द स्क्रोटम क्या कर, मदद करता है, और यहीं से AIPMT 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था। The scrotum help in the maintaining the low temperature of the testis. 2 से लेकर 2.5 डिग्री सेल्सियस जो है lower than the normal internal जो बॉडी टेम्परेचर होता है उससे लोअर जो है वो टेम्परेचर होता है। ये क्यों होता है ऐसा टेम्परेचर? क्योंकि नेसेसरी फॉर स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस आप समझ चुके होंगे कि इसका मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ द स्पर्म। अब हम आगे बात करते हैं यहाँ पर अब देखिए टेस्टिस जो होता है उसका साइज वगैरह दिखाया गया है। यहाँ पर देखिए ईच टेस्टिस है 250 कंपार्टमेंट, यानी हर एक टेस्टिस के अंदर अप्रोक्सीमेटली 250 कंपार्टमेंट होते हैं जिनको बोला जाता है टेस्टिकुलर लोब्यूल। और ये जो एक लोब्यूल होता है उसके अंदर 1 to 3 highly coiled seminiferous tubule होते हैं जहां पर स्पर्म जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। ये डायग्राम आप अच्छे से देख लेना यहाँ पर पॉज करके। ओके, अब यहाँ पर जो हमारे पास में सेमनीफेरस ट्यूबुल है, यहाँ पर देखिए AIPMT 2010 में क्वेश्चन आया है कि जो सेमनीफेरस ट्यूबुल है वहां पे line to the outside by two type of cell, यानी सेमनीफेरस ट्यूबुल के अंदर टू टाइप के सेल होते हैं। एक होता है मेल जर्म सेल जिसको बोला जाता है स्पर्मेटोगोनिया एंड सेकंड होता है सर्टोली सेल। अब ये जो मेल जर्म सेल है जिसको स्पर्मेटोगोनिया बोला जाता है, इसमें म्यूटिक डिवीजन होती है जिससे स्पर्म फॉर्मेशन होता है, और जो सर्टोली सेल होते हैं वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं किसको, जर्म सेल्स को। अब यहाँ पर देखिए ये एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है, the region outside the seminiferous tubule, ये जो सेमनीफेरस ट्यूबुल है उसके आउटसाइड का जो रीजन होता है उसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस। ये आपको दिखाई दे रहा है सर्टोली सेल, ये आपको दिखाई दे रहा है स्पर्मेटोगोनिया, और यहाँ पर देखिए जो इंटरस्टिशियल स्पेस है उसके अंदर कुछ सेल्स होते हैं उनको बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स। देखिए contain small blood vessels and interstitial cell, in interstitial cells को लेडिंग सेल्स भी बोला जाता है। और ये जो लेडिंग सेल्स होती हैं वो क्या करते हैं, synthesize and secrete testicular hormone कौन, एंड्रोजन। काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि AIPMT 1993, AIPMT 2012 और neet 2020 में यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है कि एंड्रोजन जो हार्मोन होता है वो लेडिंग सेल सीक्रेट करते हैं जिसको इंटरस्टिशियल सेल भी बोला जाता है। ये चीज आपको क्लियर हो चुकी होगी। ओके, अब हम बात करते हैं मेल सेक्स एसेसरी डक्ट्स के बारे में। अब ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर होते हैं रेटे टेस्टिस, वासा एफरेंशिया, एपिडाइडमिस और आपके वेस्ट डेफरेंस जो होते हैं वो एसेसरी डक्ट्स होते हैं। और ये डक्ट्स आपको दिखाई दे रही होगी यहाँ पर, ये देखिए रेटे टेस्टिस, वासा एफरेंशिया, एपिडाइडमिस, आपका ये टेस्टिकुलर लोब्यूल जो टेस्टिस के अंदर लोब्यूल्स होते हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ये डायग्राम काफी अच्छे से देख लेना क्योंकि ये AIPMT में आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर जो पाथवे है वो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पाथवे कितना इंपॉर्टेंट आपको दिखाई दे जाएगा। AIPMT 2010 में डायग्राम हमारा आ चुका है, AIPMT 2009 में, इसके अलावा यहाँ पर 2011 में, neet 2016 में, neet 2019 में और neet 2014 में क्वेश्चन आ चुका है, यानी अप्रोक्सीमेटली यहाँ से 6 टाइम क्वेश्चन आ चुका है। तो काफी इंपॉर्टेंट हो गया ये टॉपिक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो डक्ट का पूरा पाथवे है ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए these duct store and transport the sperm from the testis to the outside through the urethra. The urethra originate from the urinary bladder and extend through the penis to its external opening called the urethral meatus. तो ये हमें जो पूरा पाथवे है ये हमें याद रखना पड़ेगा। अब ये पाथवे कैसा देखिए, सबसे पहले आती है सेमिनिफेरस ट्यूबुल। ये तो हमने देखा था सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर दो टाइप के सेल थे, वो सब कुछ। सेमिनिफेरस ट्यूबुल से जैसे ही हम आगे निकलते हैं तो सबसे पहले आता है रेटे टेस्टिस।
देन आता है वासा एफरेंसिया, देन आता है एपिडाइडेमस, देन आता है वास डेफरेंस, देन आता है एसेसरी ग्लैंड्स एंड देन आता है यूरेथ्रा। देखिए हमने अभी ये डक्ट्स की बात करी है, एसेसरी जो ग्लैंड्स है उसके हम आगे देखने वाले हैं एसेसरी ग्लैंड्स कौन कौन से होते हैं, और ये आ चुके हैं हमारे कौन से एसेसरी ग्लैंड्स। अब एसेसरी ग्लैंड्स होती हैं तीन टाइप के। देखिए सेमाइनल वेसिकल का पेयर होता है, प्रोस्टेट केवल सिंगल होता है, और जो बल्बो यूरेथ्रल होता है वो भी पेयर होता है। अब ये टोटल हो गए फाइव, क्योंकि ये भी पेयर है, ये भी पेयर और ये सिंगल है। बट ये जो तीन हमारे टोटल तीन टाइप के जो ग्लैंड्स है ये क्या करते हैं, secretion of these gland constitute the seminal plasma. ये जो सीक्रेट करते हैं उसको बोलते हैं seminal plasma, which is rich in fructose, calcium and certain enzyme. यानी यहाँ पर इसमें फ्रक्टोज, कैल्शियम और बहुत सारे एंजाइम जो होते हैं वो होते हैं। काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2009 में, 10 में और neet 2020 में क्वेश्चन आ चुका है three times. The secretion of bulbourethral gland, ये याद रखना जो बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड है वो किसमें मदद करता है, ल्यूब्रिकेशन ऑफ द पेनिस के अंदर जो है वो मदद करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सटर्नल जेनिटालिया के, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया है। अब हमारा स्टार्ट होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी पेल्विक रीजन के अंदर होता है। यहाँ पर एक पेयर ऑफ ओवरीज होती है जो कि हमारे सामने दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखिए ये हमारा पूरा डायग्राम है, ये भी आप अच्छे से देख लेना, क्लियर है। उसके बाद में यहाँ पर क्या होती है, पेयर ऑफ ओवरीज होती है। उसके अलावा यहाँ पे पेयर ऑफ ओविडक्ट्स होते हैं, यूटेरस होता है, सर्विक्स होता है, वेजाइना होता है, फिर उसके बाद में एक्सटर्नल जेनाइटेलिया यहाँ पर प्रेजेंट होती है। ओके, अब हम यहाँ उसके अलावा जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर जो है वो मेमोरी ग्लैंड होते हैं, वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। किसमें, integrated structure and functional to support the process of ovulation, fertilization, pregnancy, birth and child care के अंदर जो है वो मेमोरी ग्लैंड का काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले आता है। अब यहाँ पर हमारे प्राइमरी फीमेल सेक्स ऑर्गन कौन से हैं, वो होते हैं ओवरीज, क्योंकि यहाँ पर गैमीट का फॉर्मेशन होता है, दैट इज ओवम। इसके अलावा यहाँ पे सेवरल स्टेरॉइड हार्मोन जो जिनको ओवेरियन हार्मोन बोलते हैं वो भी रिलीज किए जाते हैं। अब देखिए AIPMT 2003 में क्वेश्चन आ चुका है जो कि आपका ncert में मेंशन नहीं है। देखो बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड हमने देखा था जो कि पेनिस को ल्यूब्रिकेंट करता है, बट यहाँ पर बैरोथलिन, अब आपको ये याद रखना है क्योंकि दोनों नाम मिलते जुलते हैं, वो बर्थोलिन है, ये बैरोथलिन है और वो बल्बो यूरेथ्रल है। जो बैरोथलिन ग्लैंड्स होते हैं वो सिचुएटेड होते हैं either side of the vagina which secrete a fluid that lubricate the vulva during the copulation, ये भी आपको याद रख लेना है। ओके, अब हम आगे चलते हैं, किसके बारे में बात करते हैं, फेलोपियन ट्यूब के बारे में बात करते हैं। फेलोपियन ट्यूब वाला जो हमारा ये डायग्राम है ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ से AIPMT 2011 में क्वेश्चन आ चुका है। अब देखिए हमारे पास में पेयर ऑफ ओवरीज बताया था, तो ये इधर ओवरी हो गया, उसके बाद में ये फेलोपियन ट्यूब हो गया, ये हमारा जो यूट्रस हो गया, ये हमारा सर्विक्स हो गया, सर्विकल कैनाल और ये वेजाइना हो गया, इस टाइप से। अब यहाँ पर देखिए फेलोपियन ट्यूब के अंदर भी जो है वो अलग अलग पार्ट होते हैं, जैसे फिम्ब्री, फिम्ब्री सबसे पास में होता है ओवरी में, जो कि हमारा ओवम आता है उसको क्या करता है, कलेक्ट करता है।
then infundibulum, then ampulla, then isthmus region आ जाता है। फिर ये यूट्रस आ जाता है। यूट्रस के अंदर तीन लेयर होती है, जो बिल्कुल इनसाइड में होती है वो एंडोमेट्रियम होती है, फिर ये मायोमेट्रियम और बिल्कुल आउटसाइड की तरफ जो है वो पेरीमेट्रियम होती है। जब हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल आती है फीमेल्स के अंदर, जो ह्यूमंस के अंदर, तो वहाँ पर जो हमारे पास में जो रिलीज होता है, जो ब्लड रिलीज होता है, उसमें ब्रेक डाउन करती है कौन सी लेयर, एंडोमेट्रियम लेयर रिलीज करती है। अब यहाँ पर देखिए आगे लिखा हुआ है the part closer to the ovary is the funnel shaped infundibulum. AIPMT 2010 में क्वेश्चन आ चुका है। देखिए the edge of the infundibulum possess finger like projection called the fimbriae which help in the collection of the ovum after ovulation. तो मैंने यही बताया था कि फिम्ब्री जो होती है वो क्या करती है, इनफंडिबुलम का जो पोर्शन में जो फिम्ब्री है ये कलेक्ट करती है किसको, ओवम को। The infundibulum leads to the wider part of the oviduct ampulla, और फिर उसके बाद में इस्थमस आ जाता है। और ये डायग्राम हम बता चुके हैं कि 2011 में क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूट्रस एंड सर्विक्स के बारे में। अब यूट्रस को हम क्या बोलते हैं, वॉम भी बोला जाता है, जो हम ह्यूमंस के अंदर होता है उसमें यूट्रस को क्या बोला जाता है, वॉम भी बोला जाता है। इन्वर्टेड पियर शेप्स होता है और यह जो यूट्रस होता है वो वेजाइना में किसके थ्रू ओपन होता है, सर्विक्स के थ्रू ओपन होता है। देखिए सर्जिकल रिमूवल ऑफ यूट्रस, अगर यूट्रस को सर्जिकल रिमूव कर दिया जाए तो उस प्रोसेस को बोलते हैं हिस्टेरेक्टोमी। और ये neet 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। और यहाँ से आपको ये भी बता दूं कि ये जो हमारे पास में जो क्वेश्चन आया था वो आपको ncert में मेंशन नहीं मिलेगा। ओके, हमने बात की थी यूट्रस के अंदर थ्री लेयर होती है, जो एक्सटर्नल होती है उसको पेरीमेट्रियम बोलती है, जो मिडल थिक लेयर होती है जिसमें स्मूथ मसल्स होती है वो मायोमेट्रियम होती है। मायोमेट्रियम किसके अंदर मदद करती है, जब डिलीवरी ऑफ द बेबी होती है तो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रेक्शन होते हैं। और ये जो एंडोमेट्रियम है जहाँ पे बहुत सारे ग्लैंड्स वगैरह होते हैं, ये क्या करती है, ये यूट्राइन के बिल्कुल इनसाइड में होती है। देखिए लिखा हुआ है लास्ट में, the endometrium undergo cyclic change, यानी एंडोमेट्रियम जो होती है उसके अंदर साइक्लिक चेंज होती है कब, मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे, while the myometrium exhibit strong contraction during delivery of the baby, आपको याद रखना है। फिर यहाँ पर ये फीमेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया बताए गए हैं, यहाँ से क्वेश्चन वगैरह नहीं आया हुआ है। नेक्स्ट मेमोरी ग्लैंड की बात करें तो मेमोरी ग्लैंड में आपको याद रखना है यहाँ पर क्या चीज़ है कि यहाँ पर जो एल्वियोलाई होता है, जैसे लंग्स के अंदर एल्वियोलाई होता है उसी टाइप से यहाँ पे glandular tissue of each breast is divided into 15 to 20 mammary lobe containing cluster of cell called alveoli. यहाँ पे जो एल्वियोलाई होती है वो मिल्क को सीक्रेट करती है और वो स्टोर होता है कहाँ पर, उसके ल्यूमन के अंदर। फिर वहाँ से वो जाता है कहाँ पर, मेमोरी ट्यूब्यूल्स के अंदर। मेमोरी ट्यूब्यूल्स जो है वो ज्वाइन कर लेती है मेमोरी डक्ट के अंदर, और फिर मेमोरी जो डक्ट्स होती है वो फॉर्म कर लेती है वाई मेमोरी एम्पुला, और वो कनेक्ट होती है लैक्टिफेरस डक्ट के अंदर, जहाँ से मिल्क जो है वो सेक्ट आउट होता है। तो इस टाइप से ये सारी चीज़ें होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गैमेटोजेनेसिस के बारे में। अब गैमेटोजेनेसिस आपको पता ही चल चुका होगा, that is the formation of gametes, यानी स्पर्म जो है वो मेल के अंदर बनेंगे, ओवम जो है वो फीमेल के अंदर बनेंगे। सबसे पहले हम मेल गैमीट के फॉर्मेशन के प्रोसेस को देखेंगे और फिर हम जो है वो फीमेल गैमीट के प्रोसेस को देखेंगे। सबसे पहले देखिए इनमें डिफरेंस वगैरह भी याद रखना पड़ेगा। लास्ट में एक टेबल दी हुई है ncert में जहाँ पे डिफरेंस बताया हुआ है, और वो टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार वहाँ से नीट में क्वेश्चन आ चुके हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले मेल गैमीट्स के बारे में।
यहाँ पर देखिए टेस्टिस के अंदर इमेच्योर मेल जर्म सेल होते हैं जिनको बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया, और यही स्पर्मेटोगोनिया जो है वो स्पर्म बनाएंगे किसके प्रोसेस में, स्पर्मेटोजेनेसिस के थ्रू। बट यहाँ पर ये जो प्रोसेस है वो बिगिन होगा प्यूबर्टी में। अब ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। ये जो प्रोसेस होता है वो प्यूबर्टी में स्टार्ट होता है, बट जो अगर हम फीमेल गैमेट का प्रोसेस देखेंगे तो वो जो है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम ही स्टार्ट हो जाएगा। अब जो हमारा स्पर्मेटोगोनिया, जिसको स्पर्मेटोगोनियम बोलते हैं, ये कहाँ पर होता है, सेमनीफेरस ट्यूबुल के अंदर होता है, वो भी आपको पता है। बट पहले इसके अंदर माइटोटिक डिवीजन होती है, ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले हमारे पास स्पर्मेटोगोनिया के अंदर माइटोटिक डिवीजन होगी, क्यों? क्योंकि उसके बहुत सारे नंबर बना लिए जाएंगे। फिर जो स्पर्मेटोगोनिया होता है वो कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है, जिसके अंदर 46 क्रोमोसोम होता है। 2015 में क्वेश्चन आ चुका है, काफी इंपॉर्टेंट है। अब ये बहुत सारे जो स्पर्मेटोगोनिया बन चुके हैं उनमें से कुछ एक जो स्पर्मेटोगोनिया होते हैं उनको बोलते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। अब ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है वो जाएंगे मियोसिस के अंदर। वो किसके अंदर जाएंगे, मियोसिस के अंदर जाएंगे। वहां पे फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होगी जिसको बोलते हैं रिडक्शन डिवीजन। उसके बाद में वहां पर जो है वो हैप्लॉइड सेल बनेंगे और वहां पे उनको क्या बोलेंगे, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। और जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है उसके अंदर क्या है, केवल 23 जो क्रोमोसोम है, यानी वो हैप्लॉइड है। अब ये जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है उसके अंदर वापस से एक सेकेंड मियोटिक डिवीजन होगी और वहां पे स्पर्मेटिड बन जाएंगे। क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये आपको डायग्राम में दिख जाएगा। ये देखिए यहाँ पर ये स्पर्मेटोगोनिया है, ये सर्टोली सेल आपको पता ही है क्योंकि ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल का डायग्राम दिखाया गया इसलिए। अब यहाँ पर देखिए स्पर्मेटोगोनिया में क्या बनेंगे, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कुछ चेंज हो जाएंगे, प्राइमरी जाएंगे सेकेंडरी में और सेकेंडरी जाएंगे वो किस में बन जाएंगे, स्पर्मेटिड में। अब ये जो स्पर्मेटिड है वो सर्टोली सेल के साथ में फ्यूज होकर क्या बना लेगा, स्पर्मेटोजोआ बना लेगा, जिसको स्पर्म बोलते हैं। अब ये वाला प्रोसेस काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो बार रिसेंट ईयर में क्वेश्चन आ चुका है, 2018 में और neet 2020 में। यहाँ पे दो चीजें आती है, एक होता है स्पर्मियोजेनेसिस और एक होता है स्पर्मिएशन। ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है आपको अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर हमने जो है वो म्यूटिक डिवीजन करके बना लिया क्या, स्पर्मेटिड। अब ये जो स्पर्मेटिड है वो ट्रांसफॉर्म होगा किसके अंदर, स्पर्मेटोजोआ स्पर्म के अंदर। यही देखो मैंने बोला था कि जो स्पर्मेटिड है वो ट्रांसफॉर्म होगा किसके अंदर, स्पर्मेटोजोआ में। उस प्रोसेस को बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। उसको क्या बोलते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस। जब ये हमारे पास में स्पर्मेटिड स्पर्मेटोजोआ के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा वो उसको बोलेंगे स्पर्मियोजेनेसिस। और जब ये हो जाएगा तो यहाँ पर जो स्पर्म का हेड होगा वो become embedded in the Sertoli cell. मैंने आपको बताया था कि वो किसमें एम्बेडेड हो जाएगा, इस सर्टोली सेल में एम्बेडेड हो जाएगा, जैसा दिखाई दे रहा है। And are finally release from the seminiferous tubule. और उसको बाद में कहाँ से रिलीज कर दिया जाएगा, सेमिनिफेरस ट्यूबुल से रिलीज किया जाएगा। उस प्रोसेस को बोलते हैं स्पर्मिएशन। ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी होगी। यानी यहाँ पर सिंपल बोला गया है जो स्पर्मेटिड को स्पर्मेटोजोआ यानी स्पर्म में कन्वर्ट करने वाला प्रोसेस होता है स्पर्मियोजेनेसिस। फिर उसके बाद में वहां पर एम्बेडेड कर दिया जाए सर्टोली सेल के साथ में, वो प्रोसेस हो जाता है स्पर्मिएशन। यहाँ पर हमें ये चीज़ याद रखनी होगी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं रोल ऑफ द हार्मोन। अब यहाँ पे कुछ एक हार्मोन्स का रोल भी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि AIPMT 2006 में और neet 2022 में क्वेश्चन आ चुका है। अब जो स्पर्मेटोजेनेसिस होता है वो तो आपको पता है कि प्यूबर्टी में स्टार्ट होता है। यहाँ पर कुछ एक हार्मोन का इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, यहाँ पे हाइपोथैलेमिक हार्मोन का रोल होता है। हमने class 11th का चैप्टर नंबर 22 जो हार्मोन वाला था वहां पर भी देखा था कि जो हमारा गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन है वो क्या है, वो हाइपोथैलेमिक हार्मोन है। अब the increase level of gonadotropin releasing that act on the anterior pituitary, वो एंटीरियर पाइट्यूटरी पे एक्ट करता है और वो दो गोनेडोट्रोपिन को रिलीज करवाता है, दैट इज ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। आपको पता है कि एलएच जो होता है वो लेडिंग सेल पे सीक्रेट करके एंड्रोजन सीक्रेट करता है। दो बार क्वेश्चन आ चुका है, हमने अभी देखा था। और जो एंड्रोजन होता है stimulate the process of spermatogenesis, इसके अलावा ये स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। एफएसएच हार्मोन क्या करता है, एफएसएच जो है वो सर्टोली सेल पे एक्ट करता है और stimulate the secretion of some factor जो कि आपके स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस के अंदर हेल्प करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ जो है स्पर्म दिया हुआ है, दो बार यहाँ से क्वेश्चन आ चुके हैं। ये डायग्राम है ncert वाला, ये आप देख सकते हो, ये हेड वाला हो गया जहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। इसमें होते हैं एक्रोसोम जिसके अंदर कुछ एक एंजाइम भरे होते हैं जो कि फर्टिलाइजेशन के टाइम पे हेल्प करते हैं। इसके लिए यहाँ पे न्यूक्लियस है जिसके अंदर पूरा क्रोमोसोमल मटेरियल है। ये नेक है, मिडल पोर्शन के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया मिल जाएंगे ताकि वो एनर्जी सोर्स होंगे। क्यों? क्योंकि आपका जो माइटो जो आपका पूरा स्पर्म है वो स्विमिंग करके आगे जाएगा। इसके अलावा ये टेल होगी जो कि स्विमिंग में हेल्प करेगी। अब देखिए the sperm head contain elongated haploid nucleus, यहाँ पे जो न्यूक्लियस के अंदर जो मटेरियल है वो हैप्लॉइड आपको ही पता है। The anterior portion of each is covered by the cap like structure called acrosome, इसके अंदर एक्रोसोम दिखाई दे रहा है। The acrosome is filled with the enzyme that help in the fertilization, ये हमने बता दिया कि एक्रोसोम के अंदर एंजाइम होते हैं जो फर्टिलाइजेशन में हेल्प करते हैं। स्पर्म विएबिलिटी 48 टू 72 आवर्स, यानी जो स्पर्म की विएबिलिटी होती है वो 48 से लेकर केवल 72 आवर्स तक की होती है और ये भी पीएच पर डिपेंड करता है, मोर एक्टिव एल्कलाइन पीएच में रहता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ फीमेल गैमेट। अब यहाँ से कुछ एक क्वेश्चन आए हुए हैं। अब देखिए the process of mature female gamete is called oogenesis, उसको बोलते हैं ऊजेनेसिस। और अब ये कैसे डिफरेंस है, देखिए oogenesis is initiated during the embryonic development. हमारा जो स्पर्मेटोजेनेसिस था, जो स्पर्मियोजेनेसिस था, वो कहाँ पर स्टार्ट हो रहा था, वो स्टार्ट हो रहा था कब, प्यूबर्टी में। बट ये कब स्टार्ट हो रहा है, प्यूबर्टी जो हमारी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है उसी टाइम पे ये स्टार्ट हो रहा है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। When a couple of millions, that is gamete mother cell oogonia, are formed within each fetal ovary, no more oogonia are formed or added after birth. जैसे ही बर्थ हो जाता है उसके बाद में कोई भी oogonia जो है ना तो बनेगा और ना ही ऐड होगा। यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट neet 2020 में क्वेश्चन आ चुका है। अब ये भी आपको याद रखना है, देखिए oogonia cell start division and enter into prophase 1। जो ऊगोनिया होती है वो डिवीजन स्टार्ट करती है और प्रोफेज 1 में आकर रुक जाती है। अगर आपने चैप्टर नंबर 8 class tenth के class 11th के अंदर चैप्टर नंबर 10 cell cycle and cell division पढ़ा था प्रोफेज 1 वाला, तो वहाँ पे लिख रखा था डिप्लोटीन जो होती है वो मंथ से लेकर ईयर तक हो सकती है। वो क्यों हो सकती है, देखिए, of the meiotic division get temporarily arrest at the stage diplotene. यहाँ पर जो ऊगोनिया होती है वो डिवीजन स्टार्ट करती है, बट डिप्लोटीन स्टेज पर जाकर वो रुक जाती है, उसको बोलते हैं प्राइमरी ऊसाइट। अब जो प्राइमरी ऊसाइट होती है वहां पर बहुत सारे ग्रेनुलर सेल्स जो होते हैं उसके बाहर लग जाते हैं और उसको बुला लेते हैं प्राइमरी फॉलिकल। अब यहाँ पे देखिए, granular cell produce a hormone inhibin in ovary which inhibit the secretion of FSH. जो ग्रेनुलर सेल्स होते हैं वो एक हार्मोन जो होता है इनहिबिन हार्मोन, उसको बनाते हैं और वहां पर उससे क्या होता है, वो जो एफएसएच होता है उसके सीक्रेट जो सीक्रेशन को क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं, रोकते हैं। यहाँ से 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। अब जो हमारा प्राइमरी फॉलिकल बना है उसके आले और सारे ग्रेनुलर सेल जो हैं वो अटैच होने लगते हैं और एक और न्यू थीका बनता है जिसको बोलते हैं सेकेंडरी फॉलिकल। अब ये सेकेंडरी फॉलिकल जो होती है वो और ज़्यादा उसमें सेल्स वगैरह ऐड होते हैं और वो ट्रांसफॉर्म हो जाती है टर्सरी फॉलिकल के अंदर। और टर्सरी फॉलिकल का मेन चीज़ आपको ऐसे याद रखोगे कि यहाँ पर फ्लूइड फील्ड कैविटी होती है जिसको बोलते हैं एंट्रम। ये भी आपको याद रख लेना है कि यहाँ पे 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। फिर ये जो हमारी टर्सरी फॉलिकल बनी है इसके अंदर होगा मियोटिक डिवीजन, और जैसे मियोटिक डिवीजन होगा तो यहाँ पर सेकेंडरी ऊसाइट बनेगी और एक पोलर बॉडी बनेगी। सेकेंडरी ऊसाइट जो होती है उसका जो यहाँ पर जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए मैच्योर फॉलिकल और ग्राफियन फॉलिकल काफी इंपॉर्टेंट है। ये डायग्राम भी आपको अच्छे से देख लेना है क्योंकि डायग्राम neet 2013 में आ चुका है। ये ब्लड वेसल है, ये प्राइमरी फॉलिकल है। प्राइमरी फॉलिकल किसमें कन्वर्ट हुई, सेकेंडरी में। सेकेंडरी किसमें हुई, टर्सरी में। टर्सरी में आपको एंट्रम दिखाई दे रहा होगा, यानी फ्लूइड फील्ड कैविटी दिखाई दे रही होगी। जो टर्सरी होती है वो मैच्योर होकर ग्रेफियन फॉलिकल में बनती है। ग्रेफियन फॉलिकल के अंदर आपका डिवीजन होता है, वहाँ पे ओवम जो होता है वो रिलीज हो जाता है और उसमें बच जाता है कॉर्पस ल्यूटियम। कॉर्पस ल्यूटियम जो होता है उसको जो है आपका टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड भी बोला जाता है क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करता है और इससे बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं, आगे हम बात भी करेंगे। अब देखिए the tertiary follicle further change into mature and Graafian follicle. Secondary oocyte form a new membrane called the zona pellucida, जिसको ए सेलुलर लेयर भी बोलते हैं, जो कि इसको सराउंड करती है जोना पेलुसिडा। neet 2015 और neet 2020 में क्वेश्चन आ चुका है, डायग्राम neet 2013 में आ चुका है। और ये जो ग्रेफियन फॉलिकल है वो rupture to release the secondary oocyte ovum from the ovary by the process called the ovulation. अब यहाँ पर ये याद रखना है, जो ओवम रिलीज हुआ ये ओवम और कुछ नहीं है, केवल सेकेंडरी oocyte है। ये सेकेंडरी oocyte है क्योंकि प्राइमरी जो oocyte था उसके अंदर मियोटिक डिवीजन हुई, एक पोलर बॉडी रिलीज हो गई और एक आपका सेकेंडरी oocyte रिलीज हो गया। यानी अभी यहाँ पर मियोटिक डिवीजन सेकंड कंप्लीट नहीं हुई है। क्लियर है, सेकंड मियोटिक डिवीजन कब कंप्लीट होगी वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ये जो डिफरेंस दिया हुआ है, यहाँ से क्वेश्चन आ चुके हैं, कितनी बार आ चुके हैं, 4 time. From below diagram AIPMT 2008 में, 2009 में, neet 2013 में, neet 2022 में भी क्वेश्चन आ चुका है। अब इधर वाला जो प्रोसेस दिया हुआ है ये दिया हुआ है किसके अंदर, मेल के अंदर, और ये वाला दिया हुआ है किसके अंदर, फीमेल के अंदर। देखो यहाँ पे स्पर्मेटोगोनिया थी, सबसे पहले माइटोटिक डिवीजन हुई, फिर उसके बाद में प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट हुआ, प्राइमरी में फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कंप्लीट हुआ और सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना।
ये वाला जो है आपका 46 क्रोमोसोम थे इन दोनों में। उसके बाद में जैसे ही सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना, यहाँ पर 23 क्रोमोसोम बन गए, यानी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट क्या हो गया, हैप्लोइड हो गया। फिर सेकंड जो म्यूटिक डिवीजन हुआ क्या बने, स्पर्मेटिड बने, वो भी क्या है आपके हैप्लोइड है, और फिर डिफरेंशिएट होके क्या बन गए, स्पर्मेटोजोआ बन गए। पर ये सारा का सारा प्रोसेस प्यूबर्टी में हुआ। अब देखो यहाँ पर जो हमारे ऊजेनेसिस है उसके अंदर ऊगोनिया थे, ऊगोनिया सारे के सारे ये जो बन रहे हैं वो सब कुछ कहाँ बन रहे हैं, फीटल लाइफ में बन रहे हैं, यानी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में बन रहे हैं। वहाँ पे माइटोसिस डिफरेंशिएट हुआ प्राइमरी ऊसाइट, प्राइमरी ऊसाइट भी कैसी है अभी तक, केवल डिप्लॉइड है। अब यहाँ पर देखो first meiotic division completed prior to ovulation, first meiotic division में डिप्लोटिन पे आके रुक जाती है। अब ये कंप्लीट कब होती है, जब ओव्यूलेशन होता है। जब ओव्यूलेशन होता है तभी फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होती है और जो ओवम होता है वो रिलीज कर दिया जाता है बाहर। उसके साथ में फर्स्ट पोलर बॉडी बनती है। देखो वहाँ पे फिर बर्थ भी हो जाता है, चाइल्डहुड भी निकल जाता है, फिर प्यूबर्टी में सारा प्रोसेस स्टार्ट होता है, यानी काफ़ी ईयर निकल जाते हैं। फिर उसके बाद में जब सेकेंडरी ऊसाइट है उसके अंदर यहाँ पर देखिए उसी को ओवम बोला जाता है, और फिर उसमें डिवीजन होता है कब आपका, यहाँ पर केवल फर्स्ट मियोटिक डिवीजन बताया गया। देखो सेकंड मियोटिक डिवीजन यहाँ पे नहीं बताया गया, यहाँ पर सेकंड मियोटिक डिवीजन बताया गया, यहाँ पर सेकंड मियोटिक डिवीजन क्यों नहीं बताया गया है, क्यों नहीं बताया गया, क्योंकि सेकंड डिवीजन जो है वो तभी कंप्लीट होगी अगर वहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगा। अगर वहाँ पे फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो सेकंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट नहीं होगी, या, याद रख लेना। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, ओके। अब हम चलते हैं, देखो अब स्टार्ट होता है क्या, मेंस्ट्रुअल साइकिल। अब ये मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है उसको क्या बोलते हैं, रिप्रोडक्टिव साइकिल भी बोलते हैं। ये फीमेल प्राइमेट्स में होता है, जैसे मंकीज, एप्स और ह्यूमन बींग्स वगैरह में। और जब यहाँ पर ये स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं मेनार्च, और हर एक 28 से लेकर 29 डेज में ये रिपीट होता है, उसको बोलते हैं, पूरी ये साइकिल चलती है तो उसको बोलते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। जो ओवम रिलीज होता है उसको बोलते हैं ओव्यूलेशन। अब हम आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, इट हैज़ फॉलोइंग फेजेस। इसमें टोटल चार फेज होती है, तीन बार यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है E I P M T 2009 में, 12 में, 18 में। ये जो हमारे पास में नोट्स है इसमें अलग से लिख दिया गया है, और जो हमारे पास में ncert अगर कोई पढ़ रहा है तो वो जो डायग्राम दिया हुआ है उसके नीचे लिखा हुआ है ये चीज़ कि कितने फेज होते हैं। एक होता है मेंस्ट्रुअल फेज, फिर होता है फोलिकुलर फेज जिसको प्रोलाइफरेटिव फेज भी बोलते हैं, ओव्यूलेशन फेज को ओव्यूलेटरी फेज बोलते हैं, और ल्यूटियल फेज को सिक्रेटरी फेज भी बोला जाता है। अच्छे से याद रख लेना। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, the cycle start with the menstrual phase, यानी मेंस्ट्रुअल फेज में जो है वो साइकिल स्टार्ट मानी जाती है जब मेंस्ट्रुअल फ्लो स्टार्ट हो जाता है। It last for three to five days ये चलता है। अब देखिए यहाँ पे दो बार क्वेश्चन आ चुका है E I P M T 2008 में और neet 2013 में। क्या पूछा देखिए, the menstrual flow result due to the breakdown of endometrium line. हमने बताया था यूट्रस के अंदर तीन लेयर होती है, पायो पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एंडोमेट्रियम। तो एंडोमेट्रियम के अंदर बहुत सारे ग्लैंड्स वगैरह थे, तो ये एंडोमेट्रियम लाइंस होती है वो ब्रेकडाउन करती है of the uterus and it blood vessel which form liquid that come out through the vagina, और ये वेजाइना के थ्रू बाहर आते हैं। Not easily clot because no clotting factor in it, और ये क्लोट नहीं होता है जल्दी से क्योंकि इसमें कोई भी क्लोटिंग फैक्टर वगैरह नहीं होते। The corpus luteum secrete a large amount of progesterone which is essential for the maintenance the endometrium. इसके अलावा जो कॉर्पस ल्यूटियम होती है वो क्या करती है, प्रोजेस्ट्रॉन को रिलीज करती है और वो क्या करता है, एंडोमेट्रियम को मेंटेन करने में हेल्प करता है। अगर वहाँ पे इम्प्लांटेशन होगा, अगर वहाँ पे कोई भी इम्प्लांटेशन वगैरह कुछ नहीं होता है तो उसके बाद में जो एंडोमेट्रियम है वो फ्लूइड वगैरह बाहर आ जाता है, वो मेंटेन नहीं रहता है। क्लियर हो गया। मेंस्ट्रुअल फेज के बाद में आता है फोलिकुलर फेज। यहाँ पे फोलिकुल्स वगैरह बनते हैं, वो आपको पता है। अब देखिए ये वाला जो हमें पैराग्राफ है ये कितना इंपॉर्टेंट आपको दिखाई दे रहा है, आपको पूरा रेड रेड दिखाई दे रहा है। 2015 में, 16 में, 2020 में, 1994 में, 1997 में, 2004 में, 2011 में, AIPMT 2012 में। फिर यहाँ पे देखिए 1995, 1999, 2001, 6, 7, 14, 16, 2020 और 2019। मतलब ये पैराग्राफ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है मेंस्ट्रुअल साइकिल वाला। क्या चीज़ है, सब चीज़ अच्छे से पढ़ते हैं। देखिए the secretion of gonadotropin that is LH और एफएसएच, जैसे सेम हमारे मेल्स के अंदर रिलीज होते हैं वहाँ पे फीमेल में भी रिलीज होते हैं एलएच और FSH, increase gradually during the follicular phase. और ये जब फोलिकुलर फेज होते हैं तो एलएच और एफएसएच होते हैं वो काफ़ी सीक्रेशन इनका इंक्रीज हो जाता है एंड स्टिमुलेट फोलिकुलर डेवलपमेंट। और यहाँ पे फोलिकुलर डेवलपमेंट होती है, उसी को फोलिकुलर स्टेज भी बोलते हैं। As well as the secretion of oestrogen by the Graafian follicle, और जो ग्रोवियन फॉलिकुलर है वो ईस्ट्रोजन को भी सीक्रेट करती है। देन उसके बाद में आता है ओव्यूलेशन फेज, जिसको ओव्यूलेटरी फेज भी बोलते हैं। ये देखिए इंपॉर्टेंट है। Both L S H and F S H attain a peak level. अब यहाँ पे एल एच और एफ एस एच दोनों जो वो पीक लेवल पे चले जाते हैं in the mid of the cycle, जब कौन से डे पे, फोर्टीन्थ डे पे। Rapid secretion of L H leading to its maximum level during the mid cycle, उसको बोलते हैं एल एच सर्ज, यानी एल एच बिल्कुल पीक पे चला जाता है। Induce rupture of Graafian follicle, Graafian follicle rupture हो जाती है और यहाँ पे ओव्यूल ओवम रिलीज हो जाता है। याद रख लेना ओवम क्या होता है, सेकेंडरी oocyte होता है आपका। यहाँ से हमारे पास में कितनी बार क्वेश्चन आ चुके हैं आपको दिखाई दे रहा होगा। फिर उसके बाद में क्या होता है देखिए, the ovulation that is ovulatory phase is followed by the luteal phase. उसके बाद में आ जाता है luteal phase, during which the remaining part of the Graafian follicle transform into the corpus luteum, यानी कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर जो है वो ट्रांसफॉर्म हो जाती है। It last for about thirteen days, ये लगभग थर्टीन डेज तक चलती है। The corpus luteum secrete large amount of progesterone, यहाँ पर कॉर्पस ल्यूटियम जो होता है वो प्रोजेस्ट्रॉन को रिलीज करता है, which is essential for maintaining the endometrium. ये एंडोमेट्रियम को मेंटेन करने के लिए काफी हेल्पफुल है। Such an endometrium is necessary for implantation of the fertilized ovum and that after the pregnancy. तो यहाँ पर ये फर्टिलाइजेशन ओवम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंप्लांटेशन होगा एंडोमेट्रियम के अंदर। Both FSH and LH level are low, that's why no new follicle will be developed in the luteal phase. और उसके बाद में एलएच और एफएसएच जो काफ़ी लो हो जाती हैं, फिर उसके बाद में कोई भी जो है वो ल्यूटियल फेज के अंदर कोई भी फॉलिकल डेवलपमेंट नहीं होती है उस टाइम पे। ओके, उसके बाद में यहाँ पे मेनोपेज वगैरह आ जाता है। अब ये डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। देखो ये मेंस्ट्रुअल फेज चल रहा है, ये फोलिकुलर फेज जिसको प्रोलाइफरेटिव बोलते हैं, ये ल्यूटियल फेज जिसको सिक्रेटरी फेज बोलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट साइकिल वापस से स्टार्ट हो गई, यानी वापस से मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो गई। उसके बीच में देखिए फोलिकुलर फेज में और ल्यूटियल फेज में एक और फेज चलती है, लाइन दिखाई गया, दैट इज ओव्यूलेशन। यहाँ पे ओव्यूलेशन हो रहा है।
अब यहाँ पर क्या दिखाई, ये तो हमारे पास में यूट्राइन जो है वो दिखाया गया है। अब यूट्राइन के अंदर ये जो लेयर दिखाई गई है वो एंडोमेट्रियम है। यहाँ पर पहले देखो बिल्कुल ही डेवलप नहीं है, फिर वापस से डेवलप होती है, फिर ब्रेकडाउन हो जाती है, वापस ऐसे आ जाती है। यहाँ पर हार्मोन दिखाए गए हैं, कब कौन सा हार्मोन ज़्यादा होता है। ओवेरियन हार्मोन ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन रिलीज होते हैं। प्रोजेस्टेरोन आफ्टर ओव्यूलेशन के टाइम के बाद में ये बढ़ता है, क्यों? क्योंकि एंडोमेट्रियम को ये मेंटेन करने में, ताकि अगर इंप्लांटेशन हो तो। उसके बाद में ईस्ट्रोजन जो होता है वो ओव्यूलेशन के टाइम पे ज़्यादा होता है, फिर उसके बाद में फिर कम हो जाता है, वापस बढ़ने लगता है। ये ओवेरियन के अंदर जो इवेंट्स हो रही है, यानी ये डेवलपिंग फॉलिकल है, प्राइमरी फॉलिकल, सेकेंडरी फॉलिकल, फिर मैच्योर फॉलिकल, फिर ये ओव्यूलेशन हो जाता है और यहाँ पर ये कॉर्पस ल्यूटियम जो होती है वो डेवलप होती है। बट बाद में अगर ये लगता है कि कोई भी इंप्लांटेशन नहीं होता तो वापस से कॉर्पस ल्यूटियम जो वो रिग्रेशन चली जाती है और ये एंडोमेट्रियम ब्रेकडाउन करने लगता है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए ये हमारे हार्मोन है कौन से, पाइट्यूटरी हार्मोन एफएसएच और एलएच। ये देखिए ओव्यूलेशन के टाइम पे बिल्कुल पीक पे चले गए हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसको एलएच सर्ज हो गया, बिल्कुल हाई पे चला गया है, उसकी वजह से ओव्यूलेशन हो जाता है। ये डायग्राम यहाँ पे आपको समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं फर्टिलाइजेशन एंड इंप्लांटेशन। अब फर्टिलाइजेशन तो आपको सिंपल सा पता है कि दोनों अगर फ्यूज करेंगे तो वहां पर क्या होगा, वो फ्यूजन जो प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। अब यहाँ पर ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, देखिए लिखा हुआ है fertilization can only occur if the ovum and sperm are transported simultaneously to the ampullary region. यानी ये तभी मुमकिन है जब दोनों सेम टाइम पे एम्पुलर रीजन के अंदर हो। जो हमारे पास में फेलोपियन ट्यूब है उसके अंदर अलग अलग रीजन थे, अगर दोनों सेम जो है वो एक ही टाइम पे एम्पुलरी रीजन पे है तो ही वहां पर फर्टिलाइजेशन होगा। अगर वो किसी और रीजन के अंदर है तो वहां पे कोई भी जो है फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। This is the reason why not all copulation lead to the fertilization in pregnancy. अब आगे लिखा देखिए, the process of fusion of sperm with ovum, उसको बोलते हैं fertilization. Sperm capacitation that is maturation of sperm, ये क्या है, यहाँ से दो बार क्वेश्चन आ चुका है, काफी इंपॉर्टेंट है, देख लेना। Refer to the physiological change in the spermatozoa which undergo in order to have the ability to penetrate and fertilize an egg. Capacitation occur after ejaculation in female reproductive duct. यानी यहाँ पर कैपेसिटेशन क्या होता है, ये स्पर्म का मैच्योरेशन होता है। और ये कब होता है, ये तभी होता है जब जो है वो स्पर्म कहाँ पे चला जाता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर, यूट्रस के अंदर जो होता है वो स्पर्म का कैपेसिटेशन होता है। यानी उसके अंदर वो और ज़्यादा कैपेबिलिटी आ जाती है कि वो जो है वो फर्टिलाइजेशन कर पाए। आगे लिखा देखिए, during fertilization sperm come in contact with the zona pellucida layer. यहाँ पर आपको डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, ये स्पर्म आया है, जोना पेलुसिडा लेयर ये आपको दिखाई दे रही होगी, ये यहाँ पे पेरीविटेलाइन स्पेस दिखाई दे रहा होगा, ये बीच में ओवम दिखाई दे रहा होगा। अब मैंने आपको बताया था कि सेकंड मियोटिक डिवीजन तभी कंप्लीट होगी अगर फर्टिलाइजेशन होगा, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो सेकंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट नहीं होती है ऊगोनिया वाले प्रोसेस के अंदर। वो यहाँ पे लिखा हुआ है और वहां से क्वेश्चन भी आए हुए हैं, आपको दिखाऊंगा। देखिए, During fertilization, sperm come in contact with the zona pellucida layer of the ovum and induce change in the membrane that block the entry of the additional sperm. तो यहाँ से दो बार क्वेश्चन आया कि यहाँ सबसे पहले किसके Contact में आते हैं, जोना पेलुसिडा के अंदर, और वहाँ पे कुछ चेंज होते हैं जिसकी वजह से एडिशनल स्पर्म जो होते हैं वो अंदर नहीं आ पाते हैं। अब देखिए, यहाँ पर ये वाला जो मैंने आपको प्रोसेस बताया था कितना इंपॉर्टेंट है, टेन में, फिफ्टीन में, नाइनटीन में और ट्वेंटी ट्वेंटी में क्वेश्चन आ चुका है। देखिए the secretion of the acrosome help in the sperm enter to the cytoplasm of the ovum through the zona pellucida and the plasma membrane. This induce the completion of the meiotic division in the secondary oocyte. यानी जो ओवम बना था जिसको सेकेंडरी oocyte बोल रहे थे, उसमें सेकेंड मियोटिक डिवीजन तभी कंप्लीट होगी जब स्पर्म जो है वो एंटर कर जाएगा। अब देखिए लिखा भी हुआ, the second meiotic division is also unequal and result in the formation of second polar body and a haploid ovum that is ootid. यानी ये ऊटिड जो है, ओवम और ऊटिड में डिफरेंस है। जो हमारा ओवम था वो तो हमारा सेकेंडरी oocyte बोल रहे थे, बट उसके बाद में उसमें डिवीजन होती है और फिर जो है वो क्या बनता है हमारे पास में, ऊटिड बनता है, और तब हमारी सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होती है। Soon the haploid nucleus of the sperm and that of the ovum fuse together to form the diploid zygote तब बनता है। अब हम बात करते हैं सेक्स ऑफ द बेबी। ये तो आपको पता है सेक्स ऑफ द बेबी में क्या होता है, अगर वो मेल है तो एक्स वाई होता है और अगर वो फीमेल है तो एक्स एक्स होता है। और इसमें कैपेबिलिटी कितनी होती है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की होती है, जिसको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं कहाँ पर, जो हमारा जेनेटिक्स वाला चैप्टर होता है वहाँ पर हम डिस्कस भी करते हैं। लिखा हुआ देखिए, all the haploid gamete produce by the female वहाँ पर होते हैं केवल एक्स, और जो मेल प्रोड्यूस करता है वहाँ पर हाफ में एक्स और हाफ में वाई होता है, यानी एक्स और वाई होता है और इसमें एक्स एक्स होता है। ये हमारे पास में क्या हो गया, ये हो गया मेल और ये क्या हो गया हमारे पास में फीमेल हो गया। अब यहाँ पर ये अगर दोनों मिलेंगे तो एक्स एक्स बन जाएगा और ये दोनों मिलेंगे तो एक्स वाई बन जाएगा, यानी फिफ्टी परसेंट चांस होता है। और ये सब जो मेल और फीमेल है वो डिपेंड करता है मेल के ऊपर, फीमेल पे डिपेंड नहीं करता, ये बताया गया है। अब हम बात करते हैं डिवीजन इन जाइगोट। अब ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है डिवीजन इन जाइगोट वाला कितनी बार यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ। देखिए अब ये क्योंकि जाइगोट है वो डिप्लॉइड है और अब हमें ऑर्गेनिज्म जो बनाना है वो भी डिप्लॉइड बनाना है, तो ज़्यादा मियोटिक डिवीजन करवानी नहीं है। The mitotic division start at the zygote move through the isthmus of the oviduct called the cleavage, वहाँ पे क्लेवेज होती है towards the uterus to form two four eight sixteen daughter cell. और ये जो डॉटर सेल बन रहे हैं इनको बोलते हैं ब्लास्टोमर्स। यानी जो हमारा जाइगोट था उसमें पहले दो सेल बनेंगे, फिर चार बनेंगे, फिर आठ बनेंगे, फिर सोलह बनेंगे, और वो जो सेल बन रहे हैं उनको बोलते हैं ब्लास्टोमर। अब देखिए जो एम्ब्रियो होता है एट टू सिक्सटीन ब्लास्टोमर वाला, यानी एट से लेकर सिक्सटीन सेल तक का जो एम्ब्रियो होता है उसको बोलते हैं मोरुला। उसको क्या बोला जाता है, मोरुला बोला जाता है। It has almost equal quantity of cytoplasm as an unequal cleavage zygote but much more DNA. यानी इसमें साइटोप्लाज्म उतना ही होता है जितना जाइगोट के अंदर था, बट डीएनए जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर ये जो मोरुला होता है इसमें कंटिन्यू डिवाइड होती है और वो किसमें बन जाता है, ब्लास्टोसिस्ट के अंदर बन जाता है। अब ये जो ब्लास्टोसिस्ट है वो कहाँ पे जाएगा, यूट्रस की तरफ जाएगा। विद डायग्राम यहाँ पर जो वो 2012 में क्वेश्चन आ चुका है, डायग्राम हमें सामने जो है वो अभी आगे आएगा। ओके, उसके बाद में क्या होता है देखिए, the blastomere in the blastocyst are arrange into outer layer, उसमें ट्रोपोब्लास्ट होती है, और इनर सेल मास जो होता है उसको बोलते हैं इनर सेल मास। वहाँ पे जो ट्रोफोब्लास्ट के अंदर जो इनर ग्रुप होते हैं सेल्स के, उनको बोला जाता है इनर सेल मास में। अब देखिए जो ट्रोफोब्लास्ट लेयर होती है वो अटैच होती है एंडोमेट्रियम से, याद रख लेना, और जो इनर सेल मास होता है वो डिफरेंशिएट होता है एम्ब्रियो के अंदर, काफी इंपॉर्टेंट है ये। अब देखिए As a result, the blastocyst become embedded in the endometrium of the uterus. This is called the implantation and it leads to the pregnancy. Implantation of embryo at site other than the uterus is called ectopic pregnancy. अब ये एक्टोपिक प्रेगनेंसी आपका आया हुआ है neet 2015 में, पर आपको बता दूं कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी जो नेक्स्ट वाला चैप्टर है वहां पर जो एसटीडी है यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन या फिर सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज वाला जो पोर्शन है वहां पर एग्जाम्पल में एक्टोपिक प्रेगनेंसी लिखी हुई है और वो neet में क्वेश्चन आया था। बट एक्टोपिक प्रेगनेंसी एक्चुअल में होता क्या है वो ncert में मेंशन नहीं किया था, यहाँ पर क्वेश्चन आ गया था तो ये लिखा हुआ है। देखिए implantation of embryo at site other than the uterus, यानी यूट्रस के अलावा कहीं पर भी इम्प्लांटेशन अगर हो जाए फेलोपियन ट्यूब में तो उसको क्या बोलते हैं, एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोला जाता है। Most of it occur in the fallopian tube, ये ज़्यादातर कहाँ पे होती है, फेलोपियन ट्यूब में होती है, जिसको ट्यूबल प्रेगनेंसी भी बोला जाता है। अब ये वाला डायग्राम यहाँ पर आ चुका है, देखिए ये सारी अलग अलग स्टेजेस है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी। ये जाइगोट बना, फिर यहाँ पे देखिए ये पहले आपका क्या था, ओवम था, फिर यहाँ पे स्पर्म आ गए, फिर ये जाइगोट बन गया, जाइगोट के बाद में दो सेल, फिर चार सेल, फिर इस टाइप से डिवीजन हुआ, ये मोरूला तक चल रहा है एट टू सिक्सटीन सेल, फिर उसके बाद में ब्लास्टोसिस्ट बन गया और ब्लास्टोसिस्ट में आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे बाहर वाले जो ट्रोपोब्लास्ट और इनर सेल मास आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। ये A B C D F G H करके यहाँ पर दिखाई गया, ये ब्लास्टोसिस्ट है और इंप्लांटेशन हो गया इस टाइप से। क्लियर है, ओके। अब हम बात करते हैं प्रेगनेंसी एंड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के बारे में। अब यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट है, देखिए आफ्टर इंप्लांटेशन, जैसे इंप्लांटेशन हो जाता है finger like projection appear on the trophoblast. जो ट्रोपोब्लास्ट होता है उस पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन निकलते हैं जिसको बोलते हैं क्रोनियोक विलाई। और ये क्रोनियोक विलाई जो होती है वो क्या करती है, which are surrounded by the uterine tissue and maternal blood, और इसके अंदर यूट्राइन टिश्यू और मैटरनल ब्लड जो है उसमें यहाँ पर होते हैं। अब आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, प्लासेंटा। अब यहाँ पे देखिए the chorionic villi and uterine tissue become intri interdigitated with each other and join formally structure and functional unit between developing embryo and the maternal body, उसको बोलते हैं प्लासेंटा। ये यहाँ पर आपको डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, काफी अच्छे से देख लेना क्योंकि ये आ भी सकता है इस टाइप से। क्लियर, ये प्लासेंटेशन विलाई हो गई, umbilical cord with its vesicle वगैरह हो गया, ये एम्ब्रियो हो गया, ये योक सैक हो गया और ये कैविटी वगैरह हो गई। अब ये वाला जो पोर्शन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको दिखाई दे रहा होगा, कितना इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से 4 में, 13 में, 16 में, 18 में, 20 और 2021 में क्वेश्चन आ चुका है, यानी अप्रोक्सीमेटली 5 टू 6 टाइम यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। देखिए the placenta facilitate the supply of oxygen, या जो प्लासेंटा होता है वो ऑक्सीजन की सप्लाई देता है एंड न्यूट्रिएंट देता है किसको, एम्ब्रियो को। Also removal of the carbon dioxide and excretory waste material is produce by the embryo. इसके अलावा जो एम्ब्रियो जो भी जो है वो अलग अलग मटेरियल प्रोवाइड करता है जो कि यूजफुल नहीं है, ओके, उसको बाहर भी निकाला जाता है किसके थ्रू, प्लासेंटा के through. The placenta is connected to the embryo through a umbilical cord. Umbilical cord के थ्रू एम्ब्रियो के साथ में वो अटैच होता है, which help in the transport of substance to and from the embryo. Embryo से लेना और देना करने का काम किसका होता है, जो हमारे पास अम्बिलिकल कॉर्ड होती है और प्लासेंटा होता है, उसके थ्रू सारा ये काम होता है।
आगे देखिए, placenta also act as an endocrine tissue, ये एंडोक्राइन टिश्यू की तरह भी काम करता है और बहुत सारे हार्मोन रिलीज करता है। ये हार्मोन कौन कौन से रिलीज करता है, सबसे ज़्यादा यही है, like human chorionic gonadotropin that is HCG secrete करता है। इसके अलावा ह्यूमन प्लासेंटल लैक्टोजन रिलीज करता है that is HPL, oestrogen और प्रोजेस्टेरोन को भी रिलीज करता है। Later phase of the pregnancy में एक रिलैक्सिन हार्मोन भी जो है वो ओवरी के द्वारा रिलीज किया जाता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है, let us remember that HCG, HPL and relaxin are produced in women only during pregnancy. यानी ये जो एचसीजी है that is human chorionic gonadotropin, human placental lactogen और हमारा रिलैक्सिन हार्मोन केवल और केवल प्रेगनेंसी के टाइम पे जो है वो फीमेल के अंदर रिलीज होता है। बाकी हार्मोन तो ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन वगैरह तो नॉर्मल भी रिलीज होते हैं। हाई लेवल ऑफ एचसीजी, ये जो हमारे पास में ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन है, stimulate the synthesis of oestrogen and progesterone, और वो क्या करवाता है, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को सिंथेसाइज करवाया जाता है। अब यहाँ पर देखिए जो एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो के अंदर अलग अलग लेयर होती है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और ये मीजोडर्म। देखिए आउटर लेयर को एक्टोडर्म बोलती है, इनर को एंडोडर्म बोलते हैं, और जो बीच में होती है इन बिटवीन एक्टो और उसको बोला जाता है मीजोडर्म। और ये जो तीन लेयर होती है इसी से जो है वो अलग अलग ऑर्गन वगैरह बनते हैं। और जैसे हम पढ़ते भी हैं कि हमारा हार्ट जो होता है वो मेसोडर्मली डिराइव्ड ऑर्गन है, तो हमारी स्किन जो होती है एक्टोडर्म, तो इस टाइप से हमें पता होना चाहिए कि कौन सा एक्टोडर्म एंडोडर्म से अलग अलग ऑर्गन बनते हैं। वैसे हायर एजुकेशन में आप पढ़ोगे भी और वहाँ पे आपको लिखे भी होंगे। These three layer give rise to the all tissue organ. ये जो तीन लेयर होती है एक्टो, एंडो और मीजो, इन्हीं से सारे के सारे ऑर्गन टिश्यू वगैरह बनते हैं। It's need to be mention here that the inner cell mass contain the cells called the stem cell which have the potential to give rise to the all tissue and organ. इसके अलावा यहाँ पर स्टेम सेल्स होते हैं जो कि हर एक टिश्यू और ऑर्गन को बना सकते हैं। इसके अलावा एमनियन हमें याद रखना है क्योंकि दो बार क्वेश्चन आ चुके हैं। देखिए the amnion is a type of extra embryonic membrane. एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होते हैं जिसको बोलते हैं amnion, lined with ectoderm and cover with mesoderm create a cavity. Cavity contain transparent fluid जिसके अंदर होता है amniotic fluid. The amniotic fluid serve as shock absorber for the foetus. ये जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है वो शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करता है, regulate fetal body temperature and prevent desiccation वगैरह में हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो के बारे में। अब यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से दो तीन बार क्वेश्चन आ चुके हैं। देखिए after one month of the pregnancy the embryo heart is formed, यानी जैसे एक मंथ हो जाता है प्रेगनेंसी तो जो एम्ब्रियो का हार्ट होता है वो बन जाता है। First sign of growing foetus may be noticed by listening to the heart sound carefully through the stethoscope, यानी स्टेथोस्कोप के थ्रू हार्ट साउंड सुनी जा सकती है after the one month. By the end of the second month of pregnancy the foetus limb and digit जो होती है वो डेवलप हो जाती है। By the end of the twelve weeks, यानी जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, यानी फर्स्ट जो थ्री मंथ्स होते हैं, सॉरी जो फोर मंथ्स हो जाते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पर देखिए Most of the major organ system are formed, यानी ज़्यादातर जो मेजर ऑर्गन होते हैं वो बन जाते हैं। For example the limbs and external genital organ are well develop हो जाते हैं। neet 2020 में क्वेश्चन आ चुका है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर का याद रखना है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर सॉरी मैं भूल गया था, यहाँ पर केवल फर्स्ट थ्री मंथ्स हो गए। The first movement of the fetus and appearance of hair on the head are usually observe during the fifth month. Fifth month में हेयर वगैरह जो होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाती है। By end of the twenty four week second जैसे ट्राइमेस्टर कंप्लीट होते हैं, the body is covered with the fine hair, eyelid separate and eyelashes are formed वगैरह हो जाती है। और नाइन्थ मंथ जैसे ही होते हैं तो वहाँ पे फुल्ली डेवलप हो जाता है फीटस, उसको बाहर निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पार्चुरेशन एंड लैक्टेशन के बारे में। जैसे ही नाइन मंथ होता है उसके बाद में गेस्टेशन पीरियड कंप्लीट हो जाता है और वहाँ पर चाइल्ड बर्थ हो जाती है, यानी डिलीवरी ऑफ द फीटस हो जाता है, उसको बोलते हैं पार्चुरेशन। अब ये क्या इंपॉर्टेंट है, यहाँ से देखिए कितनी बार क्वेश्चन आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। पार्चुरेशन किसके द्वारा इंड्यूस किया जाता है वो हमें इंपॉर्टेंट है। Parturition is induced by complex neuro endocrine mechanism, यानी मतलब न्यूरो का भी रोल है और एंडोक्राइन मतलब हार्मोन का भी रोल है, दोनों का रोल है। The signal for parturition originate from the fully develop fetus, और ये पार्चुरेशन का जो सिग्नल होता है वो कहाँ से ओरिजिनेट होता है, जो फुल्ली डेवलप फीटस हो चुका है उससे ओरिजिनेट होता है। एंड द प्लासेंटा, और प्लासेंटा से भी ओरिजिनेट होता है, which induce mild uterine contraction called the fetal ejection reflex. और वहाँ पे जो है वो माइल्ड क्या होने लगते हैं, यूटेराइन कॉन्ट्रेक्शन होने लगते हैं, जिसको बोलते हैं fetal ejection reflex. This trigger release of oxytocin from the maternal pituitary, और ये उसके बाद में ऑक्सीटोसिन जो होती है वो रिलीज होती है कहाँ से, मैटरनल पाइट्यूटरी से, ये भी आपको याद रखना है। अब ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन आया ये क्या करेगा, oxytocin act on the uterine muscles and cause stronger uterine contraction, वो स्ट्रॉन्गर यूटेराइन कॉन्ट्रेक्शन करता है, which in turn stimulate the further secretion of oxytocin. उसके बाद में और ज़्यादा ऑक्सीटोसिन सीक्रेट होता है। The stimulates reflex between the uterine contraction and oxytocin secrete continues resulting in stronger and stronger contraction. उसके बाद में बर्थ कैनाल के थ्रू जो है वो डिलीवरी हो जाती है बेबी की। फिर उसके बाद में लैक्टेशन आपको पता ही है, और कोलोस्ट्रम जो होता है वो स्टार्टिंग का जो इनिशियल डेज में जो मिल्क रिलीज होता है उसको बोलते हैं क्या, कोलोस्ट्रम, जिसके अंदर बहुत सारी सेवरल एंटीबॉडीज वगैरह भी प्रेजेंट होती है। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलती है जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।